नमस्कार साथियों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel historical of Rajasthan xyz में स्वागत है। आज की वीडियो अपने rajasthan gk में दोस्तों जितने भी पिछले एग्जाम में जो क्वेश्चन आए उन क्वेश्चनों की श्रृंखला में अपन बात करते हैं दोस्तों। तो आज का अपना टॉपिक होगा राजस्थान की जनजातियों से संबंधित आज का टॉपिक होगा, जिसमें अपन लगभग 37 क्वेश्चनों के बारे में चर्चा करेंगे, ठीक है। तो आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, reetmains की या CET या LDC या एग्रीकल्चर सुपरवाइजर, तो ये वीडियो आपके लिए जरूर बेनिफिशियल होने वाली है, ठीक है। और दोस्तों आज का जो एपिसोड नंबर है दोस्तों अपना 125 नंबर का एपिसोड है। इससे पहले 124 वीडियो अपलोड कर दी जा चुकी है, 124 वीडियो, ठीक है, जो कि अपने rajasthan gk previous year के नाम से दोस्तों एक प्लेलिस्ट बनी हुई इसी चैनल के अंदर, ठीक है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि दोस्तों आज का सबसे पहला क्वेश्चन कौन सा है। और दोस्तों मतलब कि अगर, अगर आप reetmains की तैयारी कर रहे हो, reetmains में दोस्तों लेवल 1 या 2 हो सकता है, तो लेवल, लेवल 1 और 2 के अंतर्गत दोस्तों आपकी हिंदी की शिक्षण विधियाँ, सामाजिक शिक्षण विधियाँ, इसके अलावा दोस्तों मैथ या इंग्लिश की शिक्षण विधियाँ, जो विज्ञान की शिक्षण विधियाँ आपको, अ, एक इस चैनल के अंदर मिलेगी, जिसका नाम है स्टडी राजस्थान, स्टडी राजस्थान 1000 के नाम से एक चैनल है मेरा, उसके अंतर्गत आपको ये सारे के सारे क्वेश्चन मिलने वाले हैं, ठीक है। स्टडी राजस्थान 1000 के नाम से एक चैनल है जिसको आप सब्सक्राइब कर लेना, आपकी इच्छा हो तो, कोई जो-, जोर ज़बरदस्ती नहीं है। और दोस्तों हिंदी की शिक्षण विधि से संबंधित आज का जो पार्ट नंबर है, पार्ट नंबर अपना चौथा चल रहा है, जिसमें लगभग अपन 120 क्वेश्चनों के बारे में चर्चा कर चुके हैं, ठीक है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आज का सबसे पहला क्वेश्चन अपने पास आया, भील जनजाति का जो पेय पदार्थ होता है, एक भील जनजाति के द्वारा एक पेय पदार्थ बनाया जाता है जो कि किस वृक्ष या पौधे का अधिक मतलब कि उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पे जो पेय पदार्थ बनाने के लिए दोस्तों कौन से पौधे या वृक्ष का उपयोग किया जाता है, तो महुआ जो पौधा होता है दोस्तों इसका सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाता है, ठीक है, जिसके द्वारा मतलब कि एक देसी शराब बनाई जाती है जिसका नाम क्या है दोस्तों, मोकड़ी नामक सर-, शराब होती है। मोकड़ी या देसी शराब जो कि मतलब कि एक मवे के द्वारा, नहीं, मवे का जो पौधा होता है इसके द्वारा मतलब प्राप्त की जाती है, ठीक है। और ये जो महुआ जो पौधा है दोस्तों अपने आदिवासियों का कल्प वृक्ष, कल्प वृक्ष भी कहलाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, डामोर जनजाति अधिकतर पाई जाती है। तो डामोर जो जनजाति दोस्तों अधिकतर कहाँ पे पाई जाती है, तो इसके बात करें तो ये डूंगरपुर की जो सीमलवाड़ा तहसील है और इसके अलावा दोस्तों बांसवाड़ा का जो मतलब कि गुजरात के साथ जो सीमा बनाता हुआ क्षेत्र है, इसके अंदर सबसे ज़्यादा डामोर जनजाति पाई जाती है, ठीक है। और इसका जो मतलब कि मुखिया होता है, मुखिया क्या कहलाता है, मुखिया अपना इसका, अ, डामोर जनजाति का, ठीक है, मुखी कहलाता है, ठीक है। इसका मुखिया क्या कहलाता है, मुखी कहलाता है। इसके अलावा दोस्तों मतलब कि और डामोर जनजाति की बात करें तो ये दोस्तों यहाँ पे मुख्य जो व्यवसाय क्या है इसका, तो कृषि इसका मुख्य व्यवसाय होने वाला। और इसका जो प्रमुख मेला लगता है वो मेला कहाँ पे लगता है, तो यहाँ पे छेला बाबूजी का मेला लगता है जो कि डामोर जनजाति से संबंधित है। छेला बाबूजी का मेला कहाँ पे लगता है, ये पंचमहल गुजरात में लगता है। इसके अलावा दोस्तों अपने ज-, डूंगरपुर में भी एक मेला लगता है जिसका नाम क्या है, रेवाड़ी का मेला, ठीक है। रेवाड़ी का मेला और छेला बाबूजी का मेला अपने डामोर जनजाति से संबंधित होने वाला है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, कु संबंधित है, कु का संबंध किससे दोस्तों? कु अपने किससे संबंधित हो जाएगी? तो ये एक भील जनजाति का घर होता है, ठीक है। गु या कु या मतलब कि टापरा जो कि एक भील जनजाति के घर होते हैं, ठीक है। कु के अलावा दोस्तों टापरा भी हो सकता है जो कि भील जनजाति का एक घर होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, पाल किसे कहते हैं? तो यहाँ पे दोस्तों पाल की बात की जा रही है, ठीक है। पाल किसे कहते हैं? तो ये दोस्तों किससे संबंधित है? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? पाल की बात की जा रही है तो ये एक भीलों की बस्ती होती है, ठीक है। भीलों की बस्ती को अपना पाल के नाम से जानते हैं। और जो पाल का जो मुखिया होता है वो क्या कहलाता है? पालवी कहलाता है, ठीक है। पाल का मुखिया क्या कहलाता है? पालवी कहलाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान की भील जनजाति का जो गांव का मुखिया होता है वो दोस्तों क्या कहलाता है? तो दोस्तों यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो गांव का जो मुखिया होता है गांव का, ठीक है, तो गांव का मुखिया गमेती कहलाता है, ठीक है। बाकी मतलब कि जो पाल का मुखिया होता है पालवी कहलाता है, ठीक है। मतलब कि पाल का मतलब क्या होता है? तो पाल एक छोटी सी बस्ती होती है जिसका मुखिया क्या कहलाता है? पालवी कहलाता है। और गांव दोस्तों मतलब कि जो छोटे मोटे गांवों को मिलाकर एक बड़ा गांव बनता है उसको अपन गांव का मुखिया कहते हैं, जिसको गांव का मुखिया का क्या नाम है? गमेती के नाम से जाना जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, बाकी यहाँ पे एक और चीज़ है जो कि क्या नाम है, फला। फला एक अपने डामोर जनजाति का एक छोटा सा गांव होता है जिसको फला के नाम से जानते हैं, ठीक है। और फला का जो मुखिया होता है वो क्या कहलाता है? मुखी कहलाता है, ठीक है। फला का मुखिया क्या कहलाता है? फली मुखिया मुखिया कहलाता है जो कि डामोर जनजाति से संबंधित है। और पाल का मुखिया पालवी, और दोस्तों गाँव का जो समूह का जो मुखिया होता है वो गमेती कहलाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, गमेती निम्नलिखित में से किस किस जनजाति लोगों के नेता को कहा जाता है? तो यहाँ पे जो गमेती है दोस्तों इनमें से कौन सी जनजाति जिनके नेता को कहा जाता है? तो ये मतलब कि भील जनजाति के जो नेता है इसको अपन गमेती के नाम से जानते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में निम्नलिखित में से कौन सी तहसील में सहरिया जनजाति का घनत्व सबसे अधिक है? तो यहाँ पे सहरिया जनजाति की बात की जा रही है, ठीक है। सहरिया जनजाति का नाम आते ही दोस्तों आपका दिमाग मतलब कि बारह जिला के अंदर चला जाना चाहिए, ठीक है। तो बारह जिला का अपना मतलब कि कौन कौन सी तहसील है? एक तो शाहबाद की जो तहसील है, इसके अलावा एक अपना किशनगंज किशनगंज जो तहसील है, यहाँ पे अपने सबसे ज़्यादा मतलब कि सहरिया जनजाति पाई जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? सहरिया जनजाति किशनगंज से संबंधित है, ठीक है। तो यहाँ पे जो किशनगढ़ से संबंधित अपनी कौन सी कितनी जनसंख्या है, तो यहाँ पे दोस्तों कितनी जनसंख्या, एक पॉइंट मतलब कि जीरो आठ लाख जनसंख्या तो केवल किशनगंज किशनगंज बारह के अंतर्गत है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों मतलब कि टोटल जनसंख्या कितनी इसकी, तो यहाँ पे एक पॉइंट ग्यारह लाख इनकी जनसंख्या, ठीक है, एक पॉइंट ग्यारह लाख इनकी जनसंख्या, इसमें मतलब एक पॉइंट जीरो आठ तो केवल मतलब कि बारह के अंतर्गत है, बाकी मतलब कि जो दस दस हज़ार के समथिंग बच गए ये अपने कोटा और झालावाड़ से संबंधित हो जाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के निम्न में से कौन सी जनजाति भारत का सर, भारत सरकार द्वारा आदिम जनजाति समूह की सूची में शामिल की गई यहाँ पे? तो यहाँ पे दोस्तों आदिम जनजाति समूह के अंदर कौन सी जनजाति शामिल की गई अपने राजस्थान की? तो ये केवल मतलब कि एक ही जनजाति है, तो यहाँ पर केवल एक ही जनजाति जिसका क्या नाम है, भील जनजाति, ठीक है। सॉरी, यहाँ पे मतलब कि जो सहरिया जनजाति है ये अपने एफटीपी के अंदर शामिल की गई, ठीक है। ये अपने आदिम जनजाति समूह के अंतर्गत कौन सी ये शामिल की गई, तो यहाँ पे अपना हो जाएगा ये मतलब कि आदिम जनजाति सहरिया जनजाति को शामिल किया गया, ठीक है, जो कि राजस्थान की केवल एकमात्र जनजाति है। अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में 2011 की जनगणना के अनुसार किन जिलों में अनुसूचित जनजाति का प्रतिशत उनकी कुल जनसंख्या के अधिकतम और न्यूनतम क्षेत्र से संबंधित है? तो यहाँ पे जो मतलब कि ये क्वेश्चन पूछा गया है इसमें देखना अपन को, तो यहाँ पे मतलब 2011 की जनगणना के अनुसार किन जिलों के अंतर्गत अनुसूचित जनजाति का प्रतिशत उनके मतलब कि कुल जनसंख्या का अधिकतम और न्यूनतम है, ठीक है। तो अधिकतम कौन से जिले में है और न्यूनतम कौन से जिले में है, ठीक है। तो यहाँ पे अपन देखते हैं दोस्तों, यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या होने वाला है। तो दोस्तों बांसवाड़ा की बात करते हैं तो बांसवाड़ा के अंतर्गत सबसे ज़्यादा मतलब कि अपनी ये जनजातीय समूह पाया जाता है, ठीक है। तो ये ऑप्शन तो अपना मतलब कि सही हो जाएगा अधिकतम तो, लेकिन चूरू और गंगानगर ये ऑप्शन अपना गलत होने वाला है, ठीक है। तो ये पहला ऑप्शन अपना गलत हो जाएगा। और फिर बात आता है दोस्तों बांसवाड़ा, बीकानेर और नागौर, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे ज़्यादा जो अधिकतम जनसंख्या मतलब कि जनजाति जो जन जनसंख्या घनत्व है ये अपने बांसवाड़ा से संबंधित, जिसमें लगभग अपन 76% की बात करते हैं, ठीक है। और बीकानेर में दोस्तों सबसे कम है और नागौर में भी दोस्तों सबसे कम है, ठीक है। तो बीकानेर और नागौर में सबसे कम है यानी कि न्यूनतम है, और बांसवाड़ा के अंतर्गत सबसे ज़्यादा या जनजाति समूह पाया जाता है, ठीक है। प्रतिशत के आधार पर बांसवाड़ा हो जाएगा, लेकिन मतलब कि जनसंख्या की दृष्टि से बात करें तो दोस्तों उदयपुर के अंतर्गत सबसे ज़्यादा एसटी जनजाति पाई जाती है, ठीक है, यानी कि एसटी जनजाति पाई जाती है, ठीक है, अनुसूचित जनजाति। लेकिन प्रतिशत में दोस्तों बांसवाड़ा में है और बीकानेर और नागौर के अंतर्गत सबसे कम पाई जाती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, सूची फर्स्ट को मतलब कि सूची सेकंड के साथ सम्मिलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कोड का सही प्रयोग करना। तो यहाँ पे दोस्तों मतलब कि कुछ जनजातियाँ हैं और उनका कुछ क्षेत्र है, ठीक है। तो यहाँ पे मिलान करते हैं एक बार। तो सेरिया जनजाति दोस्तों कोटा और बारह से संबंधित होने वाली है। और अपने गरासिया की बात करें दोस्तों, गरासिया किससे संबंधित है, तो उदयपुर और सिरोही से संबंधित होने वाले है, ठीक है। और डामोर की बात करें, डामोर अपने किससे संबंधित है, डूंगरपुर बांसवाड़ा से संबंधित हो जाएगी। और मीणा की बात करें, सवाई माधोपुर दौसा जो करौली वगैरह का जो क्षेत्र है, यहाँ पे मीणा जनजाति सबसे ज़्यादा पाई जाती है, ठीक है। तो पहले के अंदर कौन सा ऑप्शन है, तीसरा हो जाएगा। और दूसरे में कौन सा हो जाएगा, दूसरा हो जाएगा। और तीसरे में कौन सा दोस्तों, पहला हो जाएगा, ठीक है। और लास्ट में चौथे के अंदर का चौथा हो जाएगा। तो यहाँ पे तीन दो एक चार, तीन दो एक चार, तीन दो एक चार दोस्तों अपने सी ऑप्शन में दिख रहा है, ठीक है, तीन दो एक चार। अगला क्वेश्चन देखिए, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड को सम्मिलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कोड का सही प्रयोग करना है यहाँ पे। तो यहाँ पे वापस वही सम्मिलित करना, तो यहाँ पे क्वेश्चन डबल आ गया कि, ठीक है, डबल आ गया शायद।
तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या था दोस्तों? सी ऑप्शन था दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के किस जिले में सेरिया जनजाति का केंद्रित है दोस्तों? यहाँ पे सेरिया जनजाति कहाँ पे पाई जाती है? तो यहाँ पे अपना बारह जो क्षेत्र है, बारह के अंदर जो किशनबाज और किशनगंज और दोस्तों शाहबाद की जो तहसीलें हैं दोस्तों, यहाँ पे सबसे ज़्यादा सेरिया जनजाति पाई जाती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, जनगणना 2021 के अनुसार निम्न में से राजस्थान के कौन से जिले में अधिकतम जनसंख्या पाई जाती है? तो यहाँ पे दोस्तों मतलब कि यहाँ पे 2021, 2021 नहीं, यहाँ पे 2011 होना चाहिए। तो 2011 के अनुसार मतलब कि कौन सी राजस्थान के कौन से ज़िले में अधिकतम जनसंख्या जनजाति पाई जाती है? तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो जनसंख्या जनजाति कहाँ पे पाई जाती है? तो इसका अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो इसका अपना राइट आंसर हो जाएगा उदयपुर के अंतर्गत, ठीक है। उदयपुर के अंतर्गत सबसे ज़्यादा जनजाति पाई जाती है। और दोस्तों प्रतिशत की बात करें तो प्रतिशत में अपना बांसवाड़ा हो जाएगा, ठीक है, बांसवाड़ा के अंतर्गत सबसे ज़्यादा है। अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के कौन से जिले में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति संख्या पाई जाती है? तो यहाँ पे दोस्तों सर्वाधिक की बात की जा रही है, ठीक है। सर्वाधिक अनुसूचित एक तो जाति है, उसके बाद दोस्तों एक अनुसूचित जनजाति है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे ज़्यादा जो अनुसूचित जनजाति की बात की जा रही है तो ये दोस्तों कहाँ पे हो जाएगी? तो इसका अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? सोलहवें नंबर के अंतर्गत। तो दोस्तों सबसे ज़्यादा जयपुर के अंतर्गत अनुसूचित जाति पाई जाती है, ठीक है। और दोस्तों मतलब कि यहाँ पे उदयपुर के, उदयपुर के अंतर्गत सबसे ज़्यादा अनुसूचित जनजाति पाई जाती है, ठीक है। एसटी कैटेगरी दोस्तों मतलब उदयपुर में है और एससी कैटेगरी दोस्तों जयपुर के अंतर्गत है, ठीक है। और प्रतिशत में बात करें दोस्तों एससी जो कैटेगरी गंगानगर के अंतर्गत है और एसटी कैटेगरी दोस्तों बांसवाड़ा के अंतर्गत, ठीक है। प्रतिशत के अंतर्गत गंगानगर बांसवाड़ा हो जाएगा। और लेकिन यहाँ पे संख्या की बात की जा रही है, संख्या में अपना एससी कैटेगरी जयपुर से संबंधित है और उदयपुर दोस्तों किससे संबंधित हो जाएगा? एसटी कैटेगरी से संबंधित है, ठीक है। अगले क्वेश्चन देखिए, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस जिले में अनुसूचित जनजाति का प्रतिशत सर्वाधिक था? तो यहाँ पे दोस्तों मतलब कि 2011 की जनगणना के अनुसार इनमें से कौन सा जिला है जिसमें अनुसूचित जाति की बात की जा रही है? यहाँ पे एससी कैटेगरी की बात की जा रही है जिसका प्रतिशत सर्वाधिक था दोस्तों, तो ये गंगानगर के अंदर सर्वाधिक प्रतिशत होने वाला है, ठीक है। और लेकिन संख्या की बात करें दोस्तों, संख्या किसमें हो जाएगी? तो जयपुर के अंतर्गत एससी कैटेगरी सबसे ज़्यादा है, ठीक है, संख्या के अंतर्गत। और प्रतिशत के अंतर्गत कौन सा हो जाएगा? गंगानगर है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, 2001 से 2011 के मध्य राजस्थान के किस जिले में अनुसूचित जनजाति, यहाँ पे एसटी कैटेगरी की बात की जा रही है, ठीक है, अनुसूचित जनजाति दोस्तों मतलब कि सर्वाधिक दशकीय वृद्धि दर परिवर्तन अंकित किया गया, तो ये कहाँ पे किया गया? तो नागौर के अंतर्गत सबसे ज़्यादा जनसंख्या बढ़ी थी दोस्तों एसटी कैटेगरी की, ठीक है, प्रतिशत के मामले में। अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में 2011 की जनगणना के अनुसार कौन सा जनजाति संख्या मतलब कि आधार पर द्वितीय स्थान पे है? तो यहाँ पे 2011 की जनगणना के अनुसार कौन सा एक जनजाति जनसंख्या समूह पर मतलब कि द्वितीय स्थान पे है? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? जनसंख्या मतलब जनजाति के मामले में द्वितीय स्थान में भील जनजाति और पहले स्थान में कौन सी हो जाएगा? मीणा जनजाति है, ठीक है। और ग्रासिया तीसरे नंबर में आती है। अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में अनुसूचित जनजाति जनसंख्या का द्वितीय स्थान पर मतलब कि सर्वाधिक प्रतिशत 2011 के जनगणना के अनुसार कौन से जिले में है? द्वितीय स्थान में बात की जा रही है, ठीक है। द्वितीय स्थान के अंतर्गत एसटी कैटेगरी की बात की जा रही है, तो एसटी कैटेगरी में द्वितीय स्थान में कौन कौन सा आता है वो भी दोस्तों प्रतिशत में पूछा गया है, ठीक है। तो प्रतिशत में दोस्तों दूसरे नंबर में अपना डूंगरपुर है और पहले के अंदर कौन सा हो जाएगा? बांसवाड़ा हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे अपना सी ऑप्शन सही होने वाला है, ठीक है। तो पहले में बांसवाड़ा है, दूसरे में डूंगरपुर है, जो कि प्रतिशत के आधार पे है। और लेकिन संख्या की बात करें दोस्तों, संख्या में पहला स्थान किसका है? उदयपुर का है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, मारवाड़ क्षेत्रीय जनजाति विकास बोर्ड का मुख्यालय स्थापित किया गया है। तो यहाँ पे दोस्तों मारवाड़ जो जनजाति क्षेत्रीय बोर्ड है, विकास बोर्ड है, इसका मुख्यालय स्थापित कहाँ पे किया गया? तो मारवाड़ की बात करती है तो दोस्तों जोधपुर के अंतर्गत है, ठीक है। जोधपुर के अंतर्गत मारवाड़ जनजाति विकास बोर्ड की स्थापना की गई, जो कि कब की गई दोस्तों? ये मतलब कि 2 फरवरी 2021 को स्थापना की गई दोस्तों, ठीक है। 2 फरवरी 2021 को दोस्तों ये मारवाड़ क्षेत्रीय जनजाति विकास बोर्ड की स्थापना की गई, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में अनुसूचित जनजाति की संख्या सर्वाधिक कित सर्वाधिक मतलब कि जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? तो यहाँ पे अनुसूचित जनजाति की बात की जा रही है, ठीक है, अनुसूचित जनजाति, ठीक है, यानी कि एसटी कैटेगरी की बात की जा रही है, ठीक है। एसटी कैटेगरी की जो जनसंख्या का प्रतिशत कितना है तो तेरह पॉइंट पाँच पाँच प्रतिशत होने वाला है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, भील जनजाति विवाह का अवसर मतलब कि मंडप की सजावट के लिए किस वृक्ष की पत्तियों का प्रयोग करते हैं? तो भील जनजाति दोस्तों विवाह के अवसर पे जो मंडप मंडप की सजावट की जाती है तो यहाँ पे कौन से वृक्ष की पत्तियों का प्रयोग करते हैं? तो इसका अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये यहाँ पे दोस्तों आम वृक्ष की पूजा की जाए, सॉरी आम वृक्ष के जो पत्ते होते हैं इनकी मतलब की सजावट की जाती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, भील जनजाति द्वारा पहाड़ी क्षेत्रों में मतलब ये पहाड़ी की ढालों में जो खेती की जाती है, स्थानांतरित कृषि की जाती है, वो किस नाम से जानी जाती है? तो ये अपने ची माता के नाम से जानी जाती है, ठीक है। पहाड़ियों का नाम आते ही दोस्तों आपको पता चल जाना चाहिए। तो पहाड़ियों के अंदर का क्या होती है? माता जी होती है। तो माता जी के अंदर का कौन सी खेती की जाती है? तो यहाँ पे दोस्तों मतलब पहाड़ियों के अंदर का ची माता खेती की जाती है, ठीक है। और दोस्तों दजिया की बात करें तो दजिया मतलब कि दे, दे से याद रखना मैदान है, ठीक है। मैदान के अंतर्गत दोस्तों मतलब कि दे आता है, उसी प्रकार दजिया में भी दे आता है, ठीक है। तो मैदानों के अंतर्गत कौन सी खेती की जाती है? दजिया खेती की जाती है। और पहाड़ी क्षेत्रों में ची माता खेती की जाती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, बीजा व माला राजस्थान की किस जनजाति की शाखाएं हैं? तो बीजा और माला की बात की जा रही है, तो बीजा और माला राजस्थान की किस जनजाति से संबंधित है? तो ये सांसी जनजाति की दो शाखाएं होती है, ठीक है, जो कि इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखिए, और दोस्तों ये जो बीजा और माला है ये सांसी जनजाति से संबंधित है। तो सांसी जो जनजाति सबसे ज़्यादा कहाँ पे पाई जाती है? तो ये अपने एक तो भरतपुर में पाई जाती है, ठीक है, भरतपुर और झुंझुनू के अंदर सबसे ज़्यादा पाई जाती है सांसी जनजाति है। अगला क्वेश्चन देखिए, 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में अनुसूचित जनजाति का ग्रामीण और नगरीय जनसंख्या प्रतिशत कितना है? तो यहाँ पे 2011 की जनगणना के अनुसार एसटी कैटेगरी की जो जनसंख्या है ग्रामीण में और नगरीय जनसंख्या में प्रतिशत कितना है? तो ग्रामीण के अंदर जो प्रतिशत है सोलह पॉइंट नौ प्रतिशत है और नगरीय जो प्रतिशत है तीन पॉइंट दो प्रतिशत है, ठीक है। तो यहाँ पे अपना पहला ही ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में सर्वाधिक प्रतिशत वाली अनुसूचित जनजाति कौन सी है? तो यहाँ पे दोस्तों प्रतिशत के अंतर्गत बात की जा रही है, तो सबसे ज़्यादा जो प्रतिशत में जनसंख्या पाई, अपने जनजाति पाई जाती है एसटी के अंतर्गत, ठीक है। तो एसटी के अंतर्गत सबसे ज़्यादा कौन सी जनजाति है दोस्तों? मीणा हो जाएगी, ठीक है, मीणा है। अगला क्वेश्चन देखिए, 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो अनुसूचित जनजाति की बात की, की जा रही है यहाँ पे सबसे ज़्यादा, मतलब कि प्रतिशत में बात की जा रही है, ठीक है, प्रतिशत में नहीं, जनसंख्या के मामले में बात की जा रही है, ठीक है। तो जनसंख्या के मामले में अपना उदयपुर हो जाएगा, ठीक है। बाकी प्रतिशत में बात करता तो यहाँ पे बांसवाड़ा हो जाएगा, ठीक है, लेकिन यहाँ पे जनसंख्या की बात की गई तो यहाँ पे उदयपुर अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, जनसंख्या जनजातियों की संख्या के आधार पर राजस्थान का भारत में कौन सा स्थान है? तो दोस्तों मतलब कि जो अपनी टोटल जनसंख्या उसके आधार पर अपने भारत में राजस्थान का स्थान कौन सा, सातवें नंबर का, ठीक है। पहले दोस्तों आठवें नंबर पे था, लेकिन मतलब कि आंध्र प्रदेश से तेलंगाना जैसे ही राज्य अलग बना तो यहाँ पे अपना सातवां स्थान हो गया जनसंख्या के मामले में राजस्थान में, राजस्थान का भारत के अंदर, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जन जनजातियों के आधार पे जो जनसंख्या का आधार है अपने, मतलब कि भारत के अंतर्गत कौन सा स्थान है, तो जनजातियों के आधार पर छठा स्थान है, बाकी नॉर्मली देखा जाए तो सातवां स्थान है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, भेड़ बकरी व ऊँट का पालन पोषण करने वाली या व्यवसाय करने वाली एक जनजाति विशेष कौन सी है? तो भेड़ बकरी और ऊँटों की बात की जा रही है, ऊँट का संबंधित अपने रेबारी जनजाति से या रायका जनजाति से संबंधित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, भीलों में छेड़ा फाड़ना क्या चीज़ है? तो भीलों के अंदर जो छेड़ा फाड़ना होता है या क्या चीज़ होती है, तो भीलों के अंतर्गत एक तलाक जो प्रथा होती है दोस्तों, छेड़ा फाड़ना कहलाती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में उंदरिया पंथ किससे संबंधित है?
तो राजस्थान में जो उंदरिया पंथ है दोस्तों किसमें प्रचलित है? तो ये दोस्तों भीलू से संबंधित होने वाला है, ठीक है। भील जो जिसमें उंदरिया पंथ स्टार्ट किया गया, जो कि मतलब कि सबसे ज़्यादा जो उंदरिया पंथ पंथी है दोस्तों वह है कहाँ पे? तो उदयपुर झील के आसपास का जो क्षेत्र है जिसमें मतलब कि भील जनजाति पाई जाती है, उसमें उंदरिया पंथ स्टार्ट किया गया, ठीक है। और जो भीलू को दोस्तों मतलब कर्नल जेम्स टोड ने क्या कहा, तो ये मतलब कि वन पुत्र दोस्तों कर्नल जेम्स टोड ने इनको भीलू को कहा था, ठीक है। और यहाँ पे भीलू का जो इंपॉर्टेंट मेला लगता है कौन सा लगता है? तो यहाँ पे एक गोटिया अम्बा का मेला लगता है जो कि बांसवाड़ा में लगता है। एक बेणेश्वर का मेला लगता है जो कि माघ पूर्णिमा के अंतर्गत नवाटापरा डूंगरपुर में लगता है, ठीक है, जो कि मतलब कि ये अपने उंदरिया पंथ से संबंधित है और मतलब कि भील जनजाति से संबंधित है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों एक शराब बनाई जाती है जिसका क्या नाम मैंने ऑलरेडी बताया दोस्तों, मोकड़ी नामक शराब बनाई जाती है जो कि महुआ नामक जो पौधा होता है उससे दोस्तों ये देसी शराब बनाई जाती है, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों एक बेलों से संबंधित है, 1921 के अंतर्गत एक आंदोलन भी चलाया गया जिसका क्या नाम है दोस्तों, तो ये आंदोलन चलाया गया दोस्तों मोतीलाल तेजावत के द्वारा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, भील जनजाति में कछाबू कौन पहनता है? तो कछाबू की बात की जा रही है यहाँ पे। कछाबू दोस्तों कौन कौन पहनता है भील जनजाति के अंतर्गत? तो यहाँ पे अपनी जो महिलाएँ होती हैं, महिलाओं के द्वारा कछाबू नामक जो मतलब कि वस्त्र पहना जाता है, ठीक है। जो कि वस्त्र, ये कछाबू वस्त्र क्या होता है? तो ये घाघरा होता है, ठीक है। घाघरा को अपन कछाबू के नाम से भी जानते हैं, जो कि महिलाओं के द्वारा पहना जाता है घाघरा। अगला क्वेश्चन देखिए, दामोर जनजाति का मुख्य व्यवसाय क्या है? तो दामोर जो जनजाति है, डामोर जो जनजाति है, डामोर भी कह सकते हैं, दामोर भी कह सकते हैं। तो यहाँ पे इसका मुख्य व्यवसाय क्या हो जाएगा? खेती बाड़ी करना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, मोरनी मांडना किस जनजाति से संबंधित है? तो मोरनी मांडना की बात की जा रही है, ये कौन सी जनजाति से संबंधित हो जाएगी? ये अपने मोरनी मांडना दोस्तों किससे संबंधित है? ये मीणों से संबंधित है, ठीक है। मीणा जनजाति का संबंध है मोरनी मांडना से। अगला क्वेश्चन देखिए, फायरे फायरे किस जनजाति का रणघोष है? तो यहाँ पे दोस्तों ये फायरे फायरे की बात की जा रही है, तो फायरे फायरे दोस्तों कौन सी जनजाति का रणघोष है? तो ये बेल जनजाति का रणघोष होने वाला है, ठीक है। संकट के समय दोस्तों फायरे फायरे करके ये एक मतलब कि विशेष स्थान पर सारे के सारे एक इकट्ठे हो जाते हैं और यहाँ पे फायरे फायरे नामक मतलब कि ये रणघोष किया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, धारी संस्कार राजस्थान की किस जनजाति में प्रचलित है? तो धारी जो संस्कार है दोस्तों अपने सहरिया जनजाति में प्रचलित है, ठीक है। सहरिया जनजाति सबसे ज़्यादा कहाँ पे पाई जाती है? तो बारह बांसवाड़ा के अंतर्गत, ठीक है, सॉरी बारह के अंतर्गत पाई जाती है, जो कि मतलब कौन कौन सी तहसीलें हैं? एक तो मतलब शाहबाज, एक किशनगंज है, ठीक है। यहाँ पे एक धारी संस्कार पाया जाता है। धारी संस्कार का मतलब क्या होता है? जो मतलब कि कोई मृत्यु हो जाती है किसी की, तो उसकी जो राख होती है, राख को मतलब कि रात के अंतर्गत आँगन में रख देते हैं, ठीक है। उसके बाद उसमें सुबह देखते हैं कि उसके अंतर्गत किसके पद चिन्ह मतलब कि चिन्हित हुए थे, ठीक है। जो मतलब कि जो पद उसके अंतर्गत चिन्हित हो जाते हैं तो उसी के आधार पर पता लगाया जाता है कि इसका मतलब कि इसका अगला जन्म कौन सा होने वाला है, ठीक है, जो कि धारी संस्कार के नाम से जाना जाता था और सहरिया जनजाति से संबंधित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, हेलरू संस्था संबंधित है, तो हेलरू जो संस्था है दोस्तों इसका संबंध किससे है? तो हेलरू संस्था की बात की जा-, की जाती है दोस्तों, इसका अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये अपने गरासिया जनजाति से संबंधित है, ठीक है, गरासिया जनजाति से। अगला क्वेश्चन देखिए, आदिवासियों में लीला मौर्य संस्कार किससे संबंधित है? तो यहाँ पे जो आदिवासियों में एक लीला मौर्य जो संस्कार होता है ये किससे संबंधित है? तो ये अपने विवाह से संबंधित है, ठीक है, विवाह से संबंधित है लीला मौर्य संस्कार। तो ये थी दोस्तों छोटी सी वीडियो, अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching, see you again, मिलते हैं दोस्तों अगले टॉपिक के साथ।